Hello friends, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि जो लोग फूड्स ब्लॉग से रिलेटेड वीडियो बनाते हैं तो उनके वीडियो की कैटेगरी क्या होगी, यही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। जैसे कि आप लोग ठेले में जा कर के एक वीडियो बनाते हैं फूड ब्लॉग का और उसको youtube channel में अपलोड करते हैं, तो वो कौन सी कैटेगरी सेलेक्ट करते हैं जिनकी वजह से उनका वीडियो वायरल होने लगता है, तो वो कौन सी कैटेगरी है, यही आपको इस वीडियो में मैं कम्प्लीटली बताऊंगा। आप अपने चैनल की सही तरीके से कैटेगरी सेलेक्ट कर लेते हैं ना, तो आपका चैनल वायरल होने लगता है। मतलब कि youtube को ये पता हो जाता है कि आप किस तरह के वीडियो अपने चैनल में अपलोड करते हैं, उसकी वजह से आपके वीडियो को वो ऐसी ऑडियंस तक पहुंचाता है जिस ऑडियंस को उस वीडियो की ज़रूरत है, तो उसमें आपको ज़्यादा व्यूज मिल जाते हैं। तो अगर आप फूड ब्लॉग चैनल की कैटेगरी को जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहिएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो प्लीज़ Technical Ratnakar चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। ये कैटेगरी का ऑप्शन कहाँ से ओपन होता है इसको सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ। होम पेज चलता हूँ और फिर इसको बताता हूँ कहाँ से आएगा। ये होम पेज में मैं आ गया हूँ। इसके बाद आपको क्या करना है, वाईटी स्टूडियो ओपन कर देना है। वाईटी स्टूडियो ओपन होने के बाद आप वीडियो सेलेक्ट कर लेंगे। मैं वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पेंसिल के आइकन पर क्लिक करेंगे। पेंसिल के आइकन पर क्लिक करने के बाद ये देखिए यहाँ लिखा है मोर ऑप्शन, तो इसी पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ कैटेगरी का ऑप्शन आ रहा है सेकंड नंबर में, तो इसी कैटेगरी के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। ओके, अब ये देखिए यहाँ पर सारी कैटेगरियाँ आ गई हैं। ये लिखा चूज एंड कैटेगरी, मतलब आप अपने चैनल की कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से। मेरा टेक्निकल से रिलेटेड है तो मैंने साइंस एंड टेक्नोलॉजी सेलेक्ट कर रखा है इसमें। अब आपका चैनल फूड्स ब्लॉग से रिलेटेड है तो उसके लिए कौन सी कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे। फूड्स ब्लॉग चैनल के लिए पीपल एंड ब्लॉग्स जो कैटेगरी होती है वो सबसे बेस्ट कैटेगरी होती है, तो इसी कैटेगरी को आपको सेलेक्ट कर लेना है। बड़े-बड़े फूड्स ब्लॉग चैनल इसी कैटेगरी को सेलेक्ट करते हैं, पीपल एंड ब्लॉग्स को। ये कैटेगरी आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। इस कैटेगरी में मैं सेलेक्ट कर देता हूँ। अब ये देखिए यहाँ लिखा है पीपल एंड ब्लॉग्स और यहाँ एरो के निशान पर क्लिक करके यहाँ सेव के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो आपकी कैटेगरी सेलेक्ट हो जाएगी। मेरी साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, क्योंकि मैंने टेक्निकल से रिलेटेड चैनल बनाया है तो मैं यहाँ पर इसको सेव नहीं करूँगा। आप कर लीजिएगा तो सेव हो जाएगा। ओके, तो I hope कि वीडियो आपको समझ में आ गया होगा और ये वीडियो आपको अच्छा भी लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है ना तो Technical Ratnakar चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एक चैनल और है मेरा रत्नाकर सिंह ब्लॉग के नाम से, तो उसको भी देखकर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसे लगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। Thank you दोस्तों, जय हिंद।